Hello guys, I hope आप सब अच्छे होंगे, आप सबकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। आप सबका टुडे ACADEMY पर स्वागत है। आज हम सब गाइज एक्सरसाइज 2.3 क्वेश्चन नंबर 2 लेकर प्रेजेंट हैं। ठीक है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल को प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि मैं क्वेश्चन को अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। ओके, तो आइए क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व करते हैं। Find the remainder when x cube minus ax square plus 6x minus a is divided by x minus a. Guys, हमें इसमें रिमाइंडर ज्ञात करना है। इसका मतलब हमें यदि हम x की वैल्यू निकाल के इसमें पुट कर दें Polynomials में तो हमारा रिमाइंडर फाइंड हो जाएगा। किसके द्वारा? By the remainder theorem. तो आइए लेट करते हैं। Let's p of x Polynomials हमारा गाइस क्या है, equal to x cube minus a x square plus six x minus a. Okay, तो हमें डिवाइड किससे करना है, x minus ए, इसे इक्वल टू जीरो पुट कर लेते हैं। X minus a equal to zero, तो साइड चेंज होगा गाइस तो प्लस हो जाएगा x इक्वल टू ए। ठीक है, तो किसे, किसके द्वारा निकालेंगे भाई guys, by remainder theorem, by remainder theorem. Okay, तो आइए x की वैल्यू क्या करते हैं रिमाइंडर थ्योरम में, क्या पुट करेंगे, a put करेंगे, तो p of a। तो जहां पर गाइस x x है वहां पर हमें क्या पुट करना है, a put करना है। ठीक है, तो आइए रखते हैं, x cube है गाइस तो a का क्यूब होगा minus a into x square है गाइस तो a का स्क्वायर होगा, plus six into guys x है तो a होगा माइनस ए। तो आइए नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं, a cube minus a into a square plus six a guys minus a. तो आइए देखते हैं यहाँ पर क्या guys, a into a square है, अगर हमारा बेस क्या है गाइस इक्वल है तो और मल्टीप्लाई साइन है तो हमारे पावर क्या होते हैं, ऐड हो जाते हैं। ए वन प्लस टू क्या होगा, ए की पावर थ्री होगा। आइए देखते हैं, ए क्यूब माइनस गाइस देखिए अभी हमने निकाला था ए क्यूब आया, तो क्या लिखेंगे, a cube plus six a में से माइनस वन सब्ट्रैक्ट होगा, लाइक टर्म है गाइस तो क्या होगा, फाइव ए हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं, ए क्यूब प्लस में है, ए क्यूब माइनस में है तो कट जाएगा, क्या आएगा, फाइव ए। तुम्हारा रिमाइंडर क्या आया गाइस, फाइव ए आया। कब, जब हमने पी ऑफ एक्स क्या रखा, ए पुट किया। ओके, आइए एक्सरसाइज 2.3 का लास्ट क्वेश्चन 3 सॉल्व करते हैं। Check whether seven plus three x is a factor of three x cube plus seven x. तो गाइज यदि हम इसमें एक्स की वैल्यू पुट करें तो हमारा अगर रिमाइंडर 0 आ जाए तो क्या होगा, वो हमारा फैक्टर ये सेवन प्लस थ्री एक्स जो है इसका फैक्टर होगा। तो आइए लेट करते हैं, लेट्स पी ऑफ एक्स क्या हुआ guys, three x cube plus seven x. तो डिवाइड किससे करना guys, seven plus three x से इक्वल टू जीरो पुट कर लेते हैं। Seven plus three x equal to zero, seven side change होगा तो प्लस है माइनस हो जाएगा, three x equal to minus seven. तो थ्री और एक्स का रिलेशन मल्टीप्लाई किया गाइस, साइड चेंज होगा तो डिवाइड हो जाएगा, x equal to minus seven by three. देखिए गाइस एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस सेवन बाई थ्री आ गई। यदि हम पी ऑफ एक्स, एक्स की value minus seven by three रखें और हमारा रिमाइंडर क्या आ जाए, जीरो आ जाए, ठीक है, ये जीरो आ जाएगा इस, तो हम कह सकते हैं seven plus three x is a factor of three x cube plus seven x. तो आइए बाय द रिमाइंडर थ्योरम हम सॉल्व करते हैं। By remainder theorem, remainder theorem, okay. तो आइए पी ऑफ एक्स, एक्स की वैल्यू क्या रखने का इस माइनस सेवन बाई थ्री। तो आइए गाइस देखते हैं इसमें जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ माइनस सेवन बाई थ्री रखेंगे, तो three into minus seven by three का whole cube plus seven into minus seven by three. Okay guys, आइए नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं। थ्री इंटू गाइस क्या है, माइनस सेवन बाई थ्री का होल क्यूब है, मीन्स इसका हम minus seven by three into minus seven by three into minus seven by three. Guys minus का थ्री टाइम मल्टीप्लाई होगा तो माइनस होगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और फोर्टी नाइन में गाइस हम सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री की थ्री कैरी थ्री, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और सिक्स थ्री फोर थ्री आएगा, three four three upon three three जा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। ओके गाइस, आइए पुट करते हैं minus three four three upon twenty seven. Guys minus होगा plus into minus equal to minus seven seven जा forty nine upon three. Okay देखिए गाइस नेक्स्ट स्टेप में क्रॉस में है, थ्री वन जा थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन कट जाएगा। तो नेक्स्ट स्टेप में minus three hundred forty three upon nine minus forty nine by three. Okay तो आइए नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं गाइस इसका एलसीएम लेंगे। थ्री और नाइन का एलसीएम क्या होगा, इस थ्री से डिविजिबल है वन, थ्री अगेन थ्री से डिविजिबल है वन एंड वन, तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे गाइस कितना है हमारा नाइन आया एलसीएम। आइए एलसीएम नाइन लेते हैं गाइस, तो minus three four three guys nine में नाइन से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, वन से मल्टीप्लाई करेंगे, minus forty nine into guys three है डिनोमिनेटर, थ्री से नाइन में डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स आएगा तो थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। आइए नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं, minus three four three one जा थ्री फोर थ्री माइनस क्या होगा थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री फोर जा ट्वेल्व और टू फोर्टीन गाइस अपॉन नाइन। आइए देखते हैं गाइस ये दोनों क्या है माइनस में है, ऐड कर लेंगे, minus three four three minus one four seven add करेंगे तुम्हारा माइनस में ही आएगा, seven plus three equal to zero, four four eight one nine three one four, four hundred ninety क्या आएगा guys minus four hundred ninety by nine आया। ओके तो आइए देखिएगा इस क्या हमारा रिमाइंडर जीरो आया, नहीं, हमारा रिमाइंडर कुछ न कुछ आया। कब, जब हम P of x minus seven by three रखे, और जब बेटा हमारा रिमाइंडर कुछ आ गया तो हम कह सकते हैं ये इसका फैक्टर नहीं है। हेंस लिख सकते हैं Seven plus three x is not factor of किसका, three x cube plus seven x, because, because the remainder is not zero. Okay guys, तो आई होप आप सबको क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। थैंक्स ऑल ऑफ यू। सभी को राम राम।